गरीबी गरीबी तीन अक्षर के ई एगो शब्द बा, लेकिन एकर जौन अर्थ होला, जौन एकर मतलब होला, सही ढंग से उ आदमी समझ सकता जे वो गरीबी से गुजरत होखे अथवा गुजरल होखे। ए जी साइड में रउआ सबे एगो लड़की के देख सकतानी, इनका के चाहे महिला कहली या लड़की कहली, ये से कि ई मान ली कि कुंवार भी बाड़ी लेकिन माँ भी बाड़ी। इनकर स्टोरी ऐसन बा जवना स्टोरी के अगर रउआ सुनतानी तो कहीं ना कहीं अगर इंसानियत रउआ में होई तो रउआ आँख से आंसू छलक जाई। ई इनकर हालात ऐसन बनता, इनकर गरीबी ऐसन बनता, कोरोना काल में इनकर माता पिता भी ये दुनिया के छोड़ के चल जाता लो, भाई वगैरह भी दुनिया छोड़ के चल जाता लो, ओकरा बाद से ही तनहा हो जाता रही, दिल्ली में कहीं काम धाम करत तारी, ओकरा बाद से रील्स वगैरह बनावत तारी, आ करत धरत करत धरत पैसा आ मजबूरी इनका के ऐसन सतावता कि कहीं ना कहीं पैसा आ मजबूरी दू जून के रोटी इनका के एगो डांसर बना देता। अब जौन स्टोरी बाटे, जौन इनकर कहानी बाटे, हमनी के अब इनका जुबानी सुने के कोशिश कइल जाता। का नाम पड़ी राहुल?
रीना।
रीना रउआ आवेनी नोएडा से हम भोजपुरी बोलता नहीं तो समझ में आवत न बा आ जहाँ दिक्कत होई ओई जी मान ला कि अ, हिंदी के सहारा ले सकता रू, ओमे कोनो बात नहीं है।
जी। हाँ।
इनकर इहो बता देवे के चाहतानी कि इनकर खुद में तबीयत खराब बा, इनकर फेफड़ा जौन बा वो खराब हो चुकल बा, इनका मुंह से ब्लड वगैरह भी आ जाला, लेकिन ओकरा बावजूद भी इ नाचे पर मजबूर बाड़ी। ऐसे कि पेट पापी ऐसन चीज बा कि ओकरा खातिर कहीं से ना कहीं से कुछ ना कुछ करही के पड़ेला। आ ई मजबूरी आ गरीबी ई ना देखेला कि रोटी रउआ कौन कीमत दे के लिया रहल बानी, रउआ ओ खातिर का क के लिया रहल बानी। आ पेट ऐसन चीज बा कि ओकरा खातिर रोटी चाहबे करी। अब उ रोटी रउआ जहाँ से भी लियाई, जौन कीमत भी चुका के लियाई। माता पिता नहीं खेलो?
नहीं।
कब क- कब से मान ल कि नहीं खेलो
लॉकडाउन के टाइम पे ही नहीं है वो लोग लॉकडाउन से हम लोग अकेले हैं।
लॉकडाउन से आप अकेले ही रह रही हो। थोड़ा तेज आप बोलना ताकि आपकी जो आवाज़ है वो लोगों तक पहुंच पाए। और तो इसके बाद से आप आप यहाँ पे जो ऑर्केस्ट्रा लाइन है, जो डांसिंग की लाइन है, इसमें आप कैसे पहुंच गई?
कंपनी में काम करते थे तो वहाँ पे एक लड़की ने बोले थे कि तुम्हें पैसे की ज़रूरत है, अगर तुम्हें नहीं हो पा रहे हैं तो तुम कंपनी में से तुम इस लाइन में आ जाओ, इसमें तुम्हारा सब कुछ होगा, इलाज भी हो जाएगा अपना और तुम्हारा खर्चा भी अच्छा चलेगा।
हम्म, हम्म।
तो इसमें आए थे हम।
तो इसमें आप बिहार में डांस वगैरह करने के लिए चली आई तो डांस वगैरह जब आप यहाँ पे करती हो तो आपको कितना पैसा मिल जाता है?
हाँ।
एक एक टाइम के लिए जब आप डांस करने के लिए जाती हो तो आपको कितना पैसा मिल जाता है?
वही को पार्टी के कोई पंद्रह सौ भी देता है, दो हज़ार दे देता है, वो छोटा प्रोग्राम के पाँच सौ सात सौ ऐसे देता है।
हम्म हम्म हम्म। अब चलिए, अब चलते हैं इनके love story की तरफ। जिनकी किस्मत खराब होती है वो हर एक तरफ से खराब होती है। ये प्यार करती है एक शख्स से, वो इनको बिना शादी के ही माँ बना जाता है। ये इनका एक बच्चा भी है, एक बच्ची है। और उसके बाद से आप इनके सीने पे एक लड़के का टैटू देख सकती है। ये उस लड़के का टैटू है जो इनके साथ इंसानियत की तरह पेश आया, इनका दवा इलाज भी कराया। तो ये भगवान की तरह पूछती है और उसकी जो टैटू है ये अपने सीने पे बनवा रखी है। आप किससे पहले प्यार करती थी?
जिसका टैटू है उसी से।
उसी से?
हाँ।
उसी का ये बच्चा भी है?
नहीं, बच्चा मेरा पति का है।
हाँ। बच्चा, आपकी शादी वगैरह हो चुकी है? आप तो बोल रही थी कि नहीं शादी नहीं हुई है ऐसे।
नहीं, शादी नहीं हुआ है, उनके साथ में रहते थे हम तो साथ में रहते रहते उस टाइम पे हमारे हालात कोई सपोर्ट नहीं था तो उसके साथ में रहते थे तो उस टाइम पे बच्चा रह गया तो इतना पैसे नहीं था कि मैं बच्चे भी गिरा सकूँ।
ठीक नहीं थे। हम्म। हम्म हम्म हम्म।
क्योंकि उस टाइम पे हम सिर्फ़ रोटी भी अगर खा लेते वो भी बहुत था। तो फिर जाके सबने बोला कि कोई बात नहीं, रख लो बच्चा, शादी तो हो ही जाएँगे।
हम्म।
तो फिर वो अभी दुनिया में नहीं है तो इसलिए फिर हमने
तो वो वो जो आपके पहले प्रेमी थे वो भी इस दुनिया में नहीं है?
नहीं, वो नहीं है।
वो भी चल बसे।
हाँ तो हम इन्हीं के सहारे अपना रहते थे, ये हमारे सपोर्ट करते थे हर चीज़ में।
अच्छा। ये ये जिस लड़के की आप टैटू बनवा रखी है तो ये आपका सपोर्ट वगैरह करते हैं।
हाँ हाँ। हाँ।
और जो एक बच्ची दिखाई दे रही है वो जो डेथ कर गए, जो आपके प्रेमी थे, प्रेमी ही कहा जाएगा क्योंकि शादी नहीं किए थे तो वो प्रेमी ही हुए, तो वो डेथ कर गए।
हाँ। हाँ। हाँ।
और ये जो आप टैटू बनवा रखी है सीने पे, ये ये कहाँ पे है अभी?
ये अभी अपना घर पे है सब।
घर पे है। तो इनसे भी आपको प्यार मोहब्बत हुआ?
हाँ, इनसे इनसे ज़्यादा है क्योंकि हमारे बच्चे के भी अपने बच्चे की तरह मानते हैं। मतलब ये नहीं होता है कि हाँ एक होता है ना सौतेला चाहे कुछ तो उस तरीके से व्यवहार नहीं करता है वो।
अच्छा अच्छा। हम्म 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 हम्म। हम्म।
और दुख में हमेशा उसने सपोर्ट किया है मुझे हर चीज़ों से, कभी आँसू आँख में आने ही नहीं दिया।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए और याद के लिए अपना तस्वीर बनवा रखी है।
तो याद के लिए तस्वीर बनवा रखी है। तो ये जो लड़का है ये आपसे शादी करने के लिए राजी है?
नहीं, उसके घर वालों राज़ी नहीं है, कह रहे हैं कि
ये ये लड़का जो है ये कहाँ का है?
समस्तीपुर का है।
समस्तीपुर का है।
जी।
तो ये फिर आपसे शादी करने के लिए भी राजी नहीं है?
नहीं, उसके घर वालों कह रहे हैं कि जहाँ हम कहेंगे वहीं शादी होगा, जहाँ हमें दहेज मिलेगा वहीं करेंगे।
वही करेंगे।
हाँ।
और आपको फिर ये लड़के से बातचीत होती है आपकी?
नहीं, अभी नहीं होता है।
अभी नहीं हो पाती है।
नहीं।
तो फिर केवल ये टैटू के और याद के सहारे ही आप रह रही हो। इस लड़के ने आपका हेल्प किया है।
हाँ। हाँ, इस सहारे रहेंगे और आगे भी रहेंगे, अभी रहते भी हैं और आगे भी रहेंगे।
तो आगे चलकर फिर आप दूसरी शादी करोगी?
नहीं, बस टैटू के ही सहारे रहना है, बच्ची है उसी के सहारे रहेंगे।
हाँ? तो फिर एक जो महिला होती है, अगर महिला किसी महिला का कोई मान लीजिए कि पुरुष उसके पीछे नहीं होता है तो ये इस ज़माने को आपसे भली भांति मुझे लगता है कि कोई नहीं जानता होगा इस ज़माने को। जिन राहों से आप गुजर रही है उस राहों में तो और भी मान लीजिए कि अनेरिया टाइप के लोग मिलते होंगे। तो बिना पुरुष के आप जीवन ऐसे ही बसर कर लोगी।
हाँ बच्चा है उसके, उससे कर लेंगे ज़िंदगी, उसके देखना है। दूसरा शादी करने से क्या मिल जाएगा, कुछ मिल जाएगा, क्या पता वो भी हमारे तकदीर में उससे भी ख़राब निकल गया।
हम्म हम्म हम्म।
तो इससे अच्छा है कि अपने बच्चे के देखो, उसका नसीब देखो, उसका आगे बढ़ाने की कोशिश करो।
आपको लगता है कि कहीं शादी हम करते हैं और फिर वो ऐसे ही मिल गया तो फिर एक भरा हुआ जो जख्म है वो फिर हरा हो जाएगा, है ना?
हाँ तो इसलिए शादी नहीं करना है।
शादी आप नहीं करोगी, ये पूरी तरीके से ठान चुकी है या किसी मोड़ पे।
नहीं।
देखिए, एक गाड़ी अगर एक्सीडेंट हो जाती है तो ऐसा नहीं है कि सवारी गाड़ी पे बैठना तो छोड़ नहीं देते हैं। फिर हो सकता है कि कोई अच्छा खासा इंसान आए आपके जीवन में जो आपके जीवन को कहीं ना कहीं बदल दे, तो फिर आप शादी करने के लिए फिर भविष्य में आप सोच सकती हो।
नहीं।
क्यों?
हमें करना ही नहीं शादी, उसी के सहारे जीना है। जिसने हमें इतना सब कुछ किया है उसी के सहारे जीना है, चाहे वो शादी कर ले, हमें कोई एतराज़ नहीं है।
चाहे वो शादी कर ले लेकिन आप उसी के नाम पे पूरा जीवन गुजार दोगी।
हाँ हाँ।
एक तरह से देखा जाए तो वो भी तो बेवफा ही है,
हाँ तो उसमें कहने वाली क्या बात है।
है?
हाँ।
तो क्या आप समझ रहे हो कि आपकी तकदीर ही इस तरह की है कि मान लीजिए कि जो भी मिलता है।
हम हम इंसानों के नहीं वो करते हैं, हम अपना नसीबों को दोष देते हैं कि हमारी नसीब ख़राब है, हमारे नसीब ही ऐसे लिखा हुआ है।
हम्म, आप एक जिससे प्यार करती हो, जिससे आपको एक बच्ची होती है, वो इस दुनिया को छोड़कर चला जाता है। फिर आपके जीवन में एक और शख्स आता है, फिर आप उससे भी प्यार करती हो, आपकी हेल्प भी करता है, उसका टैटू भी आप सीने पे बनवा लेती हो, लेकिन वो भी आपको अब दरकिनार कर रहा है। ये तो ये ऐसा क्यों हो रहा है?
सिर्फ दहेज के पीछे, क्योंकि पाँच लाख रुपया दहेज हमारे पास नहीं है इसलिए।
हम्म तो प्यार अगर उसको होगा तब तो दहेज की कोई इसमें बात ही नहीं है, नहीं तो मान लीजिए कि वो भी आपको यूज करके छोड़ दिया, यही ना है?
हाँ। हाँ वो सिर्फ उसका घर वालों को है कि पाँच लाख रुपया दहेज मिलेगा तो करेंगे,
नहीं तो नहीं तो नहीं करेंगे।
नहीं तो नहीं करेंगे।
तो पाँच लाख रुपया आप उसे दे दोगी तो वो कर लेगा शादी, या फिर कहीं ऐसा तो नहीं है कि वो आपको ऑर्केस्ट्रा वाली जानकर कहीं ना कहीं छोड़ रहा है?
नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है। जब हम लोग एक दूसरे बातचीत किए उस टाइम पे हम कुछ भी नहीं थे, सिर्फ कंपनी में काम करते थे। ऑर्केस्ट्रा लाइन तो मैंने अभी पकड़ा है।
हम्म
हम्म।
तो जो ये ऑर्केस्ट्रा लाइन है, ये आपको लाइन कैसा लग रहा है?
सही नहीं लग रहा है, मगर फिर भी क्या करें, मजबूरी है, अपने परेशानियों के पीछे करना पड़ रहा है। क्योंकि अगर नहीं कमाएंगे तो अपना इलाज कहाँ से कराएंगे, अगर हमें कुछ हो जाएगा तो हमारे बच्चे को कौन देखेंगे, इसीलिए।
हम्म और ये आपको बीमारी क्या है?
सीने में जो मांस फेफड़ा में है तो वो नहीं है, और मुंह से पलटी होता है ब्लड के, नाक से मुंह से।
हम्म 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 तो फिर आप डांस करती होगी तो इस पीरियड में भी हो जाता है डांसिंग?
कभी कभार हाँ खांसते खांसते कभी कभार आ भी जाता तो रुमाल हाथ में हमेशा रखती हूँ एक्स्ट्रा।
हम्म।
और वैसे तो मैं देह सुन करके तब काम करती हूँ गोली खा के कि पूरा शरीर सुन हो जाए।
हम्म। हम्म। और इस सिचुएशन में भी आपको नाचना पड़ता है।
हाँ नाचती हूँ।
दर्शकों के सामने हमेशा मुस्कुराते रहना पड़ता है कि भाई दर्शक खुश रहे हमसे, नहीं तो हमें पैसा भी नहीं मिलेगा, तो दो जून की रोटी भी मुश्किल हो जाएगी।
खुश रहे हाँ। हाँ। हाँ क्योंकि मालिक सीधा बोलता है कि अगर हमारे शिकायत आएँगे तो फिर हम पैसे काटेंगे तो इसलिए उस तरीके से करना पड़ता है। क्या
देखिए, ये जो दुनिया होती है चकाचौंध की दुनिया होती है, ऑर्केस्ट्रा की दुनिया। जब आप स्टेज पे चढ़ते हो तो दुनिया ये कतई नहीं देखेगी कि आपके पीछे क्या प्रॉब्लम है, क्या आपकी किस्मत है, क्या आपकी बीमारी है। जो दर्शक हैं वो आपको हंसते हुए चेहरे, कुछ अर्धनंग चेहरे, वो इस तरह से ही देखना चाहेंगे। लेकिन जो डांसर है अब उनकी प्रॉब्लम क्या है उससे उनको कोई लेना देना नहीं है। इसलिए लेना देना नहीं है क्योंकि वो उसके लिए पैसे पेड किए रहते हैं कि कहीं ना कहीं आप आकर नाचोगी। लेकिन इनके पीछे की जो मजबूरियाँ होती है, जो पर्दे के पीछे की इनकी कहानियाँ होती है, उसे कोई नहीं देखता है। आपकी जो भविष्य है वो आप किस तरह से देख रही हो?
बहुत कष्ट से देख रहे हैं।
हम्म।
एक बच्चे को लेके एक रूम के किराया पर रह के एक दिन की रोटी नहीं खाते हुए कभी कभार ऐसा नसीब होता है कि रोटी भी नहीं मिलता है।
हम्म।
कभी कभार किसी से लेना भी पड़ता है तो कोई जल्दी देता भी नहीं।
हम्म।
अपनी ज़िंदगी में बहुत कष्ट है। कभी कभार ऐसा मन करता है इससे अच्छा ज़िंदगी से बढ़िया है कि मर जाए, मगर अपने बच्चे के लिए जी रहे हैं जब तक जी रहे हैं।
हम्म। और जो ये ऑर्केस्ट्रा लाइन है इसमें तो बहुत अनेरिया टाइप के ही लोग मिलते हैं।
हाँ बहुत इंसानियत ही है ही नहीं इसमें।
हम्म।
चाहे वो कितना भी अच्छा इंसान हो वो खराबी शब्द निकालता है।
खराबी सब निकलता है और इसमें जो भी दोस्ती करना चाहता है उसकी जो नज़र होती है वो जिस्म पे ही होती है।
हाँ हाँ ज़बरदस्ती बोलेगा नंबर दे दो, अपने से हमारे साथ में शादी कर लो, हमसे सेटिंग करो, नहीं करोगी तो गोली मार दूँगा, गोदी में बैठ नहीं बैठेगी तो मार दूँगा।
है? हम्म।
बहुत कष्ट झेलना पड़ता है, फिर भी क्या करें, झेलते हैं।
हम्म।
कभी कभी स्टेज पर लड़ाई भी हो जाता है इसी के पीछे।
हम्म। तब कहीं ना कहीं आपको जाकर हज़ार बारह सौ पंद्रह सौ रुपये मिलता है।
हाँ।
हम्म। तो इस तरह की इनकी ज़िंदगी है। आप लोग देख रहे हैं इस महिला की आंखों में आंसू है, जो स्टेज पे नाचती है, जो स्टेज पे नाचती है, लेकिन इसके दुखों को कोई नहीं देख पाता है, उसकी कोई परवाह नहीं करता है, क्योंकि इनको नाचने के लिए, चेहरे पे मुस्कान के लिए पैसे दिए जाते हैं। जो इनकी ये स्टोरी है, आप लोग कहीं ना कहीं अगर दिल से सुने होंगे तो ये स्टोरी जो है पत्थर को भी पिघला सकता है। चलिए हम फिर मिलते हैं अगले वीडियो में।